अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ पर चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मार्केट आर्ट्स के दौरान जो कुछ भी बन रहा होता है वो सब कुछ हम आपको यहाँ पर अपडेट कर देते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि nifty के, banknifty के और finnifty के हमने आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पर बता दिए थे और हमने आपको जो कल स्ट्रेटेजियाँ बताई थी उसके बेसिस पर हमने आपको यहाँ पर एक कॉल प्रोवाइड की थी, बट ये हमारी एक्टिवेट ही यहाँ पर नहीं हुई थी क्योंकि मार्केट हमारी अगेन वहीं से डाउन साइड आ गई थी। तो हमने आपको finnifty में यहाँ पर बियरिश हेरेमी पैटर्न हमने आपको बताया था और आपको पता है कि मार्केट इसके काफ़ी ज़्यादा यहाँ से डाउन साइड रही थी। मार्केट हमारी कंसोलिडेट ज़रूर थी बट इसके डाउन साइड ही यहाँ पर हमारी थी। फिर हमने आपको banknifty में यहाँ पर ये डबल टॉप पैटर्न बनाया था, बताया था और उसके बाद मार्केट ने जब इस डबल टॉप पैटर्न का यहाँ से लो ब्रेक किया तो then market हमारे यहाँ से 100 पॉइंट के आसपास मार्केट हमारी डाउन साइड आई थी। यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स में बन रहा था वो सब कुछ हम आपको यहाँ पर अपडेट कर रहे थे। और banknifty में भी हमने आपको बता दिया था कि चौवालीस हज़ार का हमारा मेन सपोर्ट है। अगर मार्केट यहाँ से ब्रेक करेगी, एक डाउन साइड अगर मार्केट आएगी, अगर इस लेवल का ब्रेक हुआ था तो आपको पता है कि इस जब इस लेवल का ब्रेक हुआ था तो, तो मार्केट हमारी यहाँ से सिक्सटी पॉइंट डाउन साइड आई थी और उसी के बेसिस पर आप देख सकते हैं कि हमने भी यहाँ पर अपनी एक पुट पोजीशन को बनाकर चले थे जो कि हमारे यहाँ पर फिफ्टी पॉइंट के आसपास हमारी यहाँ से ये जैकपॉट थी। और then आपको हमने finnifty में भी हमने आपको जो बियरिश हमारा हेरामी पैटर्न बना था उसके बेसिस पर हमने भी यहाँ पर ट्रेड ली थी। यानी जो कुछ भी बन रहा होता है उसी के बेसिस पर हम भी ट्रेड लेते हैं। और आपको पता है कि मार्केट ओवरऑल तो आज कंसोलिडेट थी, लेकिन जब कंसोलिडेशन का ब्रेक डाउन हुआ था और थ्री पी एम की स्ट्रेटेजी जो हमारी थी उसके बेसिस पर आज हमने काफ़ी सारा प्रॉफिट कमाया है अपना finnifty में। तो आगे इस वीडियो में हमने आपको ये सब कुछ एक्सप्लेन आज दोबारा से किया है कि कंसोलिडेट मार्केट में आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है और नौ पच्चीस की स्ट्रेटेजी पर आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है और हमारे जो लेवल्स हम आपको बताते हैं इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस और सपोर्ट, उनके बेसिस पर आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर एंडिंग तक जरूर देखिएगा क्योंकि आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने वाली है नेक्स्ट डे ट्रेड लेने के लिए, क्योंकि हम इसमें आपको चार्ट एनालिसिस भी साथ के साथ आपको सिखा देते हैं जो कि आपको कहीं और से सीखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब अभी कर दीजिए। Hello guys, welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. I hope आज आपने finnifty में ट्रेड करके अपना काफ़ी सारा प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि कल की वीडियो में हमने आपको नौ पच्चीस की अपनी स्ट्रेटेजी बताई थी, दूसरी स्ट्रेटेजी हमने आपको यहाँ पर अपनी दो पचपन की बताई थी और तीसरी हमने बताया था कि अगर मार्केट कंसोलिडेट होती है तो आपके लिए सेफ एंट्री कैसे होती है। तो आज मार्केट में हमें अपनी इन दो स्ट्रेटजियों पर हमने अपना प्रॉफिट कमाया है। I hope आपने कल की वीडियो को देखकर आज हमारे यहाँ पर काफ़ी सारा प्रॉफिट finnifty में कमाया होगा। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं अब अपनी वीडियो की और देखते हैं कि आज मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड किया है, क्योंकि नेक्स्ट डे ट्रेड लेने के लिए हमें प्रीवियस डे की एनालिसिस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है।
आप देख सकते हैं कि मार्केट ने आज हमारे यहाँ पर सिर्फ 30 पॉइंट के बीच में ही कंसोलिडेट यहाँ पर मार्केट ने हमारी दिया था। और जब मार्केट ने इस कंसोलिडेशन का यहाँ से ब्रेकडाउन दिया था, आप देख सकते हैं कि इस कंसोलिडेशन का ब्रेक ब्रेक डाउन हुआ है, यानी 19,400 जब इस 40 के लेवल का यहाँ से ब्रेक हुआ तो देन आपकी एक यहाँ पर पोजीशन यहाँ पर बनती थी, यानी ये मार्केट हमारी यहाँ से 40 पॉइंट के आसपास मार्केट यहाँ से हमारी डाउन साइड आई थी, जो कि शार्प हमारी आई थी। तो आप यहाँ से अपना आसानी से अपना काफ़ी सारा प्रॉफिट यहाँ पर कमा सकते थे जब इस कंसोलिडेशन का यहाँ से ब्रेक डाउन हुआ था। और दूसरी स्ट्रेटेजी हमने आपको बताई थी 2.55 पर, अगर मार्केट में 2.55 पर जब कोई कैंडल बनती है, जब उस कैंडल का हाई ब्रेक हो जाता है तो देन आपको कॉल साइड एंट्री लेनी होती है। जब उसी कैंडल का यहाँ से लो ब्रेक होता है तो देन आपको अपनी पुट पोजीशन बनानी होती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी ये 2.55 की हमारी ये कैंडल है, जब इस कैंडल ने इसके हाई को ब्रेक किया तो देन आपको अपनी कॉल पोजीशन बनानी थी, जो कि आपके लिए फास्ट मूव यहाँ पर था। तो हमने भी अपनी इसी तरीके से यहाँ पर इन दो स्ट्रेटेजियों पर अपना काफ़ी सारा प्रॉफिट यहाँ पर कमाया था। और आपको हमने ये चीज़ बताई हुई है कि आपके लिए चार्ट एनालिसिस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मार्केट चाहे गैप अप ओपन हो या गैप डाउन ओपन हो, अगर आपको अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स यानी रजिस्टेंस और सपोर्ट पता है और आपको ये पता है कि मार्केट किस लेवल का बार बार सपोर्ट ले रही है, तो आप अपनी ट्रेड को यहाँ पर लेकर चल सकते हैं। और इसमें से आप टेन में से सेवन टाइम आप हमेशा सक्सेस रहोगे अगर आपको चार्ट रीडिंग आती है तो। और ये चीज़ हमने आपको कल भी बताई थी, तो आई होप आपने हमारी कल की वीडियो को देखकर प्रॉफिट किया होगा। और कल हमने आपको ये दो लेवल बताए थे अपने 19,400 का, और दूसरा हमने आपको लेवल बताया था 19,480 का। और ये हम आपको कहने के लिए नहीं कह रहे हैं, ये हमने वही लेवल बताए हैं। आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी चेक कर सकते हैं, मॉर्निंग में हमने आपको यही लेवल सेंड किए थे। आप देख सकते हैं कि मार्केट में आज जो हमारा पहले हाई लगाया था वो इसी लेवल के पास लिया था और मार्केट ने सपोर्ट भी अपना इसी लेवल के पास लिया है। तो ये दो लेवल आपके लिए कल इंपॉर्टेंट रहेंगे। और दूसरा आपका आज का जो हमारा स्विंग बना है यानी 19,440 का, ये आपके लिए स्विंग। तो ये तीन लेवल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखने वाले हैं मार्केट में। तो चलिए फिर अब एनालिसिस करते हैं अपने बड़े टाइम फ्रेम पर और देखते हैं कि हमारा मार्केट में आज क्या कैंडल स्टिक पैटर्न यहाँ पर बना है। तो आप देख सकते हैं कि वन डे के टाइम फ्रेम पर आज हमारा ये बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न हमारा बना है, जो कि हमारा यहाँ पर सपोर्ट पर ही बना है। क्योंकि आप यहाँ देख सकते हैं कि मार्केट ने जो इस लेवल का कितना बार यहाँ पर सपोर्ट लिया है। ये आज की हमारी कैंडल, उससे प्रीवियस कैंडल और ये सभी कैंडल्स के आप देखें तो मार्केट ने हमारे यहीं पर सपोर्ट ले रही है 19,400 के लेवल के पास ही, और आज भी इसी लेवल पर ही हमारा ये बुलिश एनगल्फिंग हमारा पैटर्न बना है, जो कि बहुत ही हमारा अच्छा पैटर्न होता है।
लेकिन आपको जो हमने सैटरडे को आपको हमने वीडियो में बताया था कि मार्केट में हमारा डबल टॉप पैटर्न भी बना है, लेकिन जब तक उसका हाई ब्रेक नहीं हो जाता तब तक हमारा वो कैंडल स्टिक पैटर्न एक्टिव रहने वाला है। और आज का भी हमारा जो ये बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न बना है ये तब तक एक्टिव होगा जब तक हमारा ये 19,370 का लेवल हमारा ये ब्रेक नहीं हो जाता, तब तक ये हमारा बुलिश पैटर्न एक्टिव रहने वाला है। जब ये लेवल हमारा ब्रेक, ब्रेक डाउन हो जाएगा तो देन आपको फिर से अपनी पुट पोजीशन को बनाकर चलना है। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल के लिए हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे रजिस्टेंस और सपोर्ट कौन से होंगे, और दूसरा अब हम ये भी जानेंगे कि हम, हम कल किस तरीके से अपनी ट्रेड को लेकर चल सकते हैं। तो आपको पता है कि आज हमारा यूएस का हमारा सीपीआई डाटा आने वाला है, और आपको पता है कि जब सीपीआई डाटा आता है तो उसका इम्पैक्ट हमारी मार्केट पे भी बहुत ज़्यादा पड़ता है। या तो हमारी मार्केट जो काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट हो रही होती है उसका हमारा बहुत ह्यूज यहाँ पर गैप अप हमें नज़र आता है, या फिर अगर मार्केट उसके यहाँ पर लो में यानी नेगेटिव ओपन होती है तो हमारा ह्यूज यहाँ पर गैप डाउन नज़र आता है। तो अभी हम आपको बताएंगे कि अगर गैप डाउन मार्केट हो या गैप अप मार्केट हो तो आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है। लेकिन उससे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस यहाँ पर कौन से रहेंगे कल के लिए। हमारे लिए जो सबसे पहले इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमारे लिए रेजिस्टेंस रहने वाला है वो है हमारा यहाँ पर 19,511 का। ये आपके लिए मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पर रेजिस्टेंस के तरीके से काम करेगा। और दूसरा आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है यहाँ पर 19,550 का, ये आपके लिए दूसरा रेजिस्टेंस रहने वाला है। और तीसरा रेजिस्टेंस है हमारा यहाँ पर 19,623 का, ये आपके लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हमारा रेजिस्टेंस है। अगर ये रेजिस्टेंस हमारा ब्रेक हो जाता है मार्केट में तो आपको यहाँ पर मार्केट का फिर ऑल टाइम हाई हमारा जो finnifty का है वो आपको डेफिनेटली यहाँ पर नज़र आएगा। दूसरा अब बात करते हैं अपने सपोर्ट की। तो हमारे लिए जो मेन इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल कर आ रहा है वो है 19,480 का, और देन 19,000 यहाँ पर 400 का, देन 19,324 का, देन 19,283 का। ये आपके लिए हमारे मेन इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल कर यहाँ पर आ रहे हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अपने इस चैनल की। अगर आपको हम इस चैनल के बारे में बताएं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 9 डेट को और 12 डेट को और उसके बाद आज हमारे यहाँ पर 13 को, यानी 3 डेज हमारे हो चुके हैं मार्केट इसी चैनल के बीच में, यानी इसी जोन के बीच में मार्केट हमारी यहाँ पर ट्रेड कर रही है। मार्केट में हमारी जो जब इस रेंज का यहाँ से हमें लग रहा है कि कल मार्केट में अगर यहाँ से इस रेंज का गैप अप ओपनिंग मार्केट होती है तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा 19,623 का।
अगर मार्केट इस रेंज में यहाँ पर गैप अप ओपन होती है और इसका सपोर्ट लेती है, यानी 19,500 का अगर मार्केट कल को सपोर्ट ले लेती है और वापस मार्केट अपसाइड मूव देती है, तो देन आपको अपनी कॉल पोजीशन को यहाँ से बनाकर चलना है। जैसे आज मार्केट ने यहाँ पर डाउन साइड इस लेवल का यहाँ से सपोर्ट लेने के बाद मार्केट हमारी अप साइड गई थी, तो आपको इस तरीके से अपनी कॉल पोजीशन बनानी है अगर मार्केट गैप अप ओपन होती है। और दूसरा आपके लिए सेफ तब होगा जब फाइव मिनट की कैंडल अपना हाई ब्रेक कर देगी, तो देन आपको अपनी कॉल पोजीशन बनानी है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि गैप अप मार्केट में आपको ओपनिंग कैसे लेनी है। अब बात करते हैं कि अगर मार्केट अपनी गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन ओपन हो जाती है मार्केट, तो आपको वेट करना है कि मार्केट अपने इस प्रीवियस डे के लो पर ज़रूर आए, यानी 19,380 के लो को यहाँ तक एक प्राइस ऑफ एक्शन हमारा यहाँ बने, तो देन आपको अपनी फिर से यहाँ पर पुट पोजीशन को बनाकर चलना है। यानी प्रीवियस डे के अगर लो पर मार्केट आती है गैप डाउन होने के बाद, तो आपको पुट पोजीशन बनानी है। अगर gap up gap up open होने के बाद मार्केट अपने इस प्रीवियस डे के हाई पर आती है, तो देन आपको अपनी कॉल पोजीशन को यहाँ पर बनाकर चलना है। अब बात करते हैं अगर मार्केट इस रेंज में कहीं पर ओपन हो जाती है और फिर इस रेंज का ब्रेक अप साइड देती है, यानी 19,511 के लेवल को ब्रेक कर देती है, तो आपको अपनी कॉल पोजीशन बनानी है। अगर इसके बाद मार्केट अपने इस लो को, यानी प्रीवियस डे के लो को, क्योंकि ये जो हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है ये बहुत ज़्यादा 19,380 का, और अप साइड के लिए बात करें तो 19,500 का, ये दो हमारे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट हैं। अगर मार्केट अपने इन सपोर्ट को, इन रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देती है, तो देन आपको अपनी पोजीशन को बनाकर चलना है उसी हिसाब से। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि आपको कल को किस तरीके से ट्रेड लेना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel, और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.